मा, मा अपने आप में संपूर्ण श्रिष्टी है, मा को डिफाइन नहीं किया जा सकता, मा को परिभाशा नहीं दी जा सकती, ये तो सबको ही पता है मा ही एक ऐसा रिष्टा होता है हमारी जिंदगी में जो हमसे कभी दूर नहीं जा सकता और अगर भगवान उसे दूर ले भी जाए, तो उसकी ममता हमेशा हमारे पास होती है इसलिए शायद हर बच्चा अपनी जंदगी के हर मोड पे अपनी मा को अपने पास पाता है मुझे मेरी मा से दूर हुए आज पूरे पात साल हो गए हैं, लेकिन मैंने इन पात सालों में कभी भी खुद को अकेला नहीं पाया और मुझे लिखने का भी बहुत शौक है, तो मैं जो अपनी पहली पोयम पब्लिक करना चाहती हूँ, वो मा के उपर ही करना चाहती हूँ जो मैंने इन पात सालों में अनुभव किया, मैं उसे बया करना चाहती हूँ शब्दों में तो चलिए, सुरू करते हैं मा, तु यही है, कहीं नहीं गई है, मैं अब भी तुझे महसूस कर पाती हूँ मा, मैं अब भी तुझे महसूस कर पाती हूँ मैं हर पल तुझे अपने ही नजजदिक पाती हूँ मा, मैं हर पल में तुझे महसूस कर पाती हूँ जब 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 खाना मैं बनाती हूँ और अपने उस खाने में तेरे हाथ के स्वाद को डूंडने लग जाती हूँ हा मा मैं हर पल तुझे महसूस कर पाती हूँ जब कभी भी सब का ध्यान रखकर मैं ठक जाती हूँ तो अपने उस तकिये में तेरी गोद को महसूस कर पाती हूँ हा मा मैं हर पल में तुझे महसूस कर पाती हूँ जब वो तकिया और जब वो तकिया आसूँ से भीग जाए तो अपने सर पे रखा मैं तेरा हाथ पाती हूँ हा मा मैं हर पल तुझे महसूस कर पाती हूँ जब जब तेरे नाती पे मैं अपना ममत्व लुटाती हूँ जब जब तेरे नाती पे मैं अपना ममत्व लुटाती हूँ तो हर पल अपने अंदर तेरी छवी ही मैं पाती हूँ जब जब तेरे नाती पे ममत्व मैं लुटाती हूँ तो हर पल अपने अंदर तेरी छवी ही मैं पाती हूँ हा मा मैं हर पल हर लम्हा तुझे अपने करीब पाती हूँ मा से प्यार तो हम सब करते हैं लेकिन जताना कई बार भूल जाते हैं इसलिए आप अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो अपनी मा को भी दिखाएं अपनी मा के साथ देखें उनसे अपना प्यार जताएं और मेरा प्रणाम भी उन तक पहुंचा है